करोड़ों रुपए की ठगी यानी धोखाधड़ी के आरोपी संजीवनी क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के डायरेक्टर की जमानत हुई खारिज। देखिए बड़ी खबर DK Hindi news YouTube channel पे। सब्सक्राइब कर ले DK Hindi news YouTube channel. पूरा प्रक्रिया है कि परिवादी अजय सिंह राठौड़ ने महामंदिर पुलिस थाने में रिपोर्ट दर्ज कराकर बताया कि संजीवनी क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी में अलग अलग समय में 30 लाख रुपए की एफडी के तौर पर जमा करवाए, आवश्यकता पड़ने पर वापस मांगे, लेकिन सोसाइटी ने ऑफिस पर ताले लगा दिए और शाखा प्रबंधक, अध्यक्ष और संचालक तथा अन्य पद अधिकारी भूमिगत हो गए यानी भाग गए। पुलिस ने अनुसंधान के बाद आरोपी के खिलाफ आईपीसी की धारा 420, 406, 120 सहित विभिन्न धाराओं में न्यायालय में आरोप पत्र प्रस्तुत किया। आरोपी के अधिवक्ता ने कहा कि आरोपी ने घोटाले से पहले से ही इस्तीफा दे दिया। लोक अभियोजक केसर सिंह नरूका ने जमानत का विरोध करते हुए कहा कि संजीवनी क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी limited के संचालकों ने 227 शाखाओं के माध्यम से नौ सौ तिरपन करोड़ रुपए जमा कर लिए और इनकी परिपक्वता आने पर क्या है, पैसे नहीं लौटाए। जैसा कि शाखाओं के माध्यम से नौ सौ तिरपन करोड़ रुपए लेकर परिपक्वता के बाद भी देने से इनकार कर दिया गया। सोसाइटी के अकाउंट बुक में 1100 करोड़ रुपए का फर्जी ऋण दिखा दिया। अभियुक्त ने सारे पैसे रियल एस्टेट कारोबार में लगा दिए और न्यायालय ने दोनों पक्ष को सुनने के बाद बाड़मेर जिले के राम सिंह रामसर तहसील स्थित इंद्रोई गांव के आरोपी विक्रम सिंह पुत्र सुख सिंह की जमानत याचिका खारिज कर दी। तो ये थी बड़ी खबर चिटफंड क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी की। तो जुड़े रहें DK Hindi news YouTube channel से। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर जाने और बड़ी खबरें।